Hello guys, a very good morning to all of you. स्वागत है आप सभी का online study academy में। आज डेट है 30 जनवरी 2021 और इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आज के सारे Important current affairs. तो आइए शुरू करते हैं। तो आज का पहला अपडेट है, Prime Minister Narendra Modi has chaired the thirty fifth edition of Pragati Interaction. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने प्रगति इंटरैक्शन के 35वें संस्करण की अध्यक्षता की है। तो सबसे पहले देखिए प्रगति क्या है। प्रगति का मतलब है proactive governance and timely implementation. और एक तरह की मीटिंग थी जहां पे जो भी भारत के अदर अलग-अलग स्टेट हैं उनके द्वारा जो जारी किए गए प्रोजेक्ट हैं और प्रोग्राम्स हैं उनको रिव्यू किया गया। तो इस मीटिंग में जो कि 35वां संस्करण था प्रगति का, यहाँ पे भारत के 15 स्टेट के लगभग चौवन हज़ार छः सौ पचहत्तर करोड़ रुपए के 10 एजेंडा पे डिस्कस किया गया। तो ये जो 10 एजेंडा थे इनमें से 9 प्रोजेक्ट थे और एक प्रोग्राम था। तो जो टोटल 9 प्रोजेक्ट थे उनमें से 3 प्रोजेक्ट था मिनिस्ट्री ऑफ Railways का, 3 प्रोजेक्ट था Ministry of Road Transport and Highways का, और एक प्रोजेक्ट था Department of Promotion of Industry and Internal Trade. उसके साथ ही एक प्रोजेक्ट था Power Ministry and Ministry of External Affairs का भी एक प्रोजेक्ट था। तो टोटल 9 प्रोजेक्ट रिव्यू किए गए हैं। और जो 15 स्टेट थे ये थे उड़ीसा, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, पंजाब, झारखंड, बिहार, तेलंगाना, राजस्थान, गुजरात, वेस्ट बंगाल, हरियाणा, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट अपडेट है, Singapore has topped in the Asia Pacific Personalised Health Index, India ranked 10th। Asia Pacific Personalised Health Index में सिंगापुर शीर्ष पर एवं भारत 10वें स्थान पर रहा। तो अभी हाल ही में Asia Pacific Personalised Health Index जारी किया गया और इसे पब्लिश किया इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट ने। और इस इंडेक्स में टोटल 11 एशिया पैसिफिक कंट्रीज़ को जगह दी गई, जिसमें से भारत रहा 10वें नंबर पे। ओके, पहले नंबर पे रहा है सिंगापुर, वहीं दूसरे नंबर पे रहा ताइवान और तीसरे नंबर पे रहा है जापान। और इस इंडेक्स को बनाने के लिए जो 11 कंट्रीज़ हैं इनमें देखा गया कि ये कितनी ज़्यादा इनकी प्रोग्रेस है पर्सनलाइज्ड हेल्थ केयर की तरफ, यानी हेल्थ केयर सिस्टम के लिए कितना ज़्यादा रेडी हैं। तो जो 11 कंट्री थी ये थी Australia, China, Japan, India, Indonesia, Malaysia, Singapore, South Korea, Taiwan, Thailand और न्यूजीलैंड। भारत रहा है 10वें पे, पहले पे सिंगापुर, दूसरे पे ताइवान और तीसरे पे जापान। नेक्स्ट अपडेट है, India ranked eighty six in the Corruption Perception Index 2020। भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 2020 में भारत 86वें स्थान पर रहा। तो अभी हाल ही में 2020 का करप्शन परसेप्शन इंडेक्स यानी कि सीपीआई जारी किया गया और उसमें पूरे विश्व भर से 180 कंट्रीज़ को जगह मिली और भारत उसमें 86 यानी छियासवें नंबर पे रहा है। पिछले साल भारत 80 नंबर पे था और इस साल फिसल के छियासवें नंबर पे आ गया है और इस साल भारत का सीपीआई स्कोर था 40 ओके। और भारत की बात करें तो भारत है 86 नंबर पे और इसने अपनी पोजीशन शेयर की है Burkina Faso, Morocco, East Timor, Trinidad and Tobago और तुर्की। तो भारत के साथ ये सारी कंट्रीज़ भी 80 नंबर पे रही हैं 40 के स्कोर के साथ। वहीं बात करें इसमें टॉप किसने किया, तो इसमें टॉप किया है न्यूजीलैंड और डेनमार्क ने। दोनों ने जॉइंटली रूप से टॉप किया है, दोनों का स्कोर था 88। और सबसे नीचे रही हैं सोमालिया और साउथ सूडान, जिनकी रैंक थी वन सेवेंटी नाइन्थ और इनका स्कोर था 12। तो ये इंडेक्स बताता क्या है मेनली, ये बताता है कि ये जो 80 कंट्रीज़ है जिनके ऊपर ये सर्वे किया गया, तो वहाँ पे देखा गया कि वहाँ के पब्लिक सेक्टर में करप्शन का क्या लेवल है, उसी के बेसिस पे इनको सीपीआई पॉइंट्स दिए गए और ये रैंकिंग बनाई गई है। तो इस इंडेक्स को बनाने के लिए जीरो से लेके 100 तक की स्केल बनाई गई थी, जिसमें जीरो को माना गया हाईली करप्ट यानी सबसे ज़्यादा करप्शन है तो जीरो, और हंड्रेड मतलब वेरी क्लीन, मतलब वहाँ पे करप्शन बिल्कुल भी नहीं है। तो भारत रहा है एट्टी सिक्स नंबर पे। नेक्स्ट अपडेट है India ranked eighty six in the corona virus performance index. Corona virus प्रदर्शन सूचकांक में भारत छियासवें स्थान पर रहा है। तो अभी हाल ही में कोरोना वायरस परफॉर्मेंस इंडेक्स जारी किया गया है और इसे जारी किया है ऑस्ट्रेलिया की लोवी इंस्टीट्यूट ने और भारत इसमें एट्टी सिक्स नंबर पर रहा। इस इंडेक्स में टोटल 98 कंट्रीज़ को लिया गया और उनमें देखा गया कि कोरोना वायरस के चलते वहाँ पे क्या परफॉर्मेंस है उनका, कितना ज़्यादा वो देश तैयार हैं कोरा, कोरोना वायरस से लड़ने के लिए, क्या कुछ वहाँ पे इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं कोरोना वायरस से लड़ने के लिए, और उसी के बेसिस पे जो डेटा मिला उसके बेसिस पे ये इंडेक्स बनाया गया। तो भारत था एट्टी सिक्स नंबर पे। और पहले नंबर पे कौन था? पहले नंबर पे था न्यूजीलैंड, दूसरे में वियतनाम और तीसरे में ताइवान। और ब्राज़ील की बात करें तो ब्राज़ील सबसे नीचे रहा इस लिस्ट में। नेक्स्ट अपडेट है Ravishankar Prasad has launched virtual intelligence tool Tejas. Ravishankar Prasad ji ने virtual intelligence tool Tejas launch किया है। तो रविशंकर प्रसाद जी भारत के यूनियन मिनिस्टर हैं electronics, information technology and communications के, और उन्होंने अभी हाल ही में एक वर्चुअल इंटेलिजेंस टूल जिसका नाम दिया गया है तेजस, इसे लॉन्च किया है। तो तेजस का काम क्या होगा? तो जो भी गवर्नमेंट के द्वारा सर्विसेज बनाई जाती हैं, पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं, उनके लिए गवर्नमेंट को होता है बहुत सारा डेटा कलेक्ट करना, और उसके बाद वो पॉलिसी और सर्विस को अच्छे से इम्प्लीमेंट करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि जो डेटा मिलता है उसमें से ज़रूरी जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उसको एक्सट्रैक्ट करना। तो ये जो तेजस है ये उसी डाटा में से इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो होगी उसको एक्सट्रैक्ट करेगा और इससे गवर्नमेंट को हेल्प मिलेगी कि वो अच्छे से पॉलिसी और सर्विसेज बना सकते हैं पब्लिक के लिए। उसके अलावा जो सिटीज़न होंगे जिनको सर्विसेज प्रदान की जानी है उनको ये भी इंश्योर किया जाएगा तेजस के द्वारा ही उनको प्रॉपर तरीके से उन, उन वो सर्विस प्रोवाइड कराई जा सके, उनको जो पॉलिसी और सर्विसेज बनाई गई हैं उनकी प्रॉपर डिलीवरी हो सिटीजन्स तक।
इसके अलावा रविशंकर प्रसाद जी ने वर्क फ्रॉम एनीवेयर नाम का एक पोर्टल भी लॉन्च किया है, जिसका यूज़ करेंगे वहाँ के एम्प्लॉयज़। उसका यूज़ करके वो एप्लीकेशन अलग अलग तरह की यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि मेल हो गया, ई ऑफिस, कैलेंडर और जो भी डिपार्टमेंट की अलग अलग एप्लीकेशन है उनको वो किसी भी एरिया से कहीं से भी आसानी से एक्सेस कर सकते हैं। और ऐसा किया गया है ताकि जो भी एम्प्लॉयज़ हैं उनके बीच में जो कम्युनिकेशन होता है उसको और भी आसान बनाया जा सके। तो ये जो लॉन्चिंग हुई है ये एक इवेंट के दौरान हुई थी। एक्चुअली में जो national informatics centre services INC है यानी एन आई सी एस आई, इसके इस्टेब्लिशमेंट की अभी पच्चीसवीं सालगिरह थी, उसी को सेलिब्रेट करने का एक इवेंट रखा गया था और उसी इवेंट में इसी तेजस को और work from anywhere for portal को लॉन्च किया गया है। तो जो N N I C S I है ये एन आई सी यानी कि नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर के अंडर में काम करती है। इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ पंचानवे में और इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है जो अलग अलग तरह के ई गवर्नेंस प्रोजेक्ट होते हैं जो कि ministry of electronics and information technology के द्वारा लिए गए हैं, उसके साथ ही जो अलग अलग गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन हैं और जो एन आई सी है उनको आई टी सॉल्यूशंस प्रोवाइड कराना। नेक्स्ट अपडेट है, Indian government has launched vaccine Maitri to gift COVID nineteen vaccine to neighbouring countries. Bharat सरकार ने पड़ोसी देशों को कोविड नाइन्टीन वैक्सीन गिफ्ट करने के लिए वैक्सीन मैत्री शुरू किया है। तो अभी हाल ही में भारत की सरकार ने 20 जनवरी को एक इनिशिएटिव लॉन्च किया है अपने आसपास के पड़ोसी देशों को कोविड नाइन्टीन वैक्सीन गिफ्ट करने के लिए और उस इनिशिएटिव का नाम दिया गया है वैक्सीन मैत्री। याद रखिएगा, नाम इंपॉर्टेंट है। और इसी इनिशिएटिव के अंडर में अभी हाल ही में श्रीलंका और बहरीन को कोविड नाइन्टीन वैक्सीन दी गई हैं भारत के द्वारा। तो श्रीलंका को अभी प्रेजेंट में पाँच लाख कोविड नाइन्टीन वैक्सीन दी गई हैं और बहरीन को कहा गया है कि बहुत ही जल्द उन्हें भी दस हज़ार आठ सौ वैक्सीन दी जाएंगी इसी इनिशिएटिव के अंडर में। और इन दोनों कंट्रीज़ के पहले भी भारत ने लगभग पाँच मिलियन डोसेज जो हैं सात नेबरिंग कंट्रीज़ को दिया है इस इनिशिएटिव के अंडर में। तो कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं? मालदीव्स, भूटान, नेपाल, बांग्लादेश, म्यांमार, मॉरिशस और सेशेल्स। और अभी श्रीलंका को और बहरीन को भी वैक्सीन दी गई हैं। नेक्स्ट अपडेट है, Turkey hosted the seventeenth ministerial meeting of Asia cooperation dialogue 2021। तुर्की ने एशिया सहयोग वार्ता 2021 की सत्रहवीं मंत्री स्तरीय बैठक की मेजबानी की है। तो जो तुर्की है वो भी प्रेजेंट में एशिया कोऑपरेशन डायलॉग यानी एसीडी का चेयरमैनशिप है तुर्की के पास ही। और अभी हाल ही में 21 जनवरी को जो तुर्की की गवर्नमेंट है उन्होंने होस्ट किया था जो एसीडी है उसकी सत्रहवीं मिनिस्टीरियल मीटिंग को। और ये जो मीटिंग है पूरी तरह से वर्चुअली हुई थी। इसके लिए थीम रखी गई थी the new normal and safe and healthy tourism. Theme भी जरूर याद रखिएगा, थीम कई बार पूछता है। और इस मीटिंग में भारत के प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व किया मिस रीवा गांगुली दास जी ने, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की ईस्ट की सेक्रेटरी हैं। और इस मीटिंग में रीवा गांगुली जी ने बताया कि भारत जो है टूरिज़्म को बढ़ाने के लिए, उसको प्रमोट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा फोकस है और भारत जो थ्री टी स्ट्रेटजी है उसको अपना रहा है। थ्री टी है ट्रेड, टूरिज़्म और टेक्नोलॉजी। तो इस थ्री टी स्ट्रेटजी का यूज़ करके भारत टूरिज़्म को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट कर रहा है, यही चीज़ बताया गया इस मीटिंग में। और जो ए सी डी है, एशिया कोऑपरेशन डायलॉग, इसकी स्थापना हुई थी 2002 में। हेडक्वार्टर है इसका कुवैत सिटी में। मेंबरशिप की बात करें तो 35 कंट्री मेंबर्स हैं। यहाँ के सेक्रेटरी जनरल हैं डॉक्टर पोनचाय दनवीवाथाना। और प्रेसिडेंसी की बात करें तो अभी ये है तुर्की के पास। तुर्की के पास प्रेसिडेंसी रहेगी ये सितंबर 2021 तक। नेक्स्ट अपडेट है Naveen Patnaik inaugurated the oldest Adivasi Mela 2021 in Bhubaneswar. Naveen Patnaik ji ने भुवनेश्वर में सबसे पुराने आदिवासी मेला 2021 का उद्घाटन किया है। तो नवीन पटनायक जी मुख्यमंत्री हैं उड़ीसा के और उन्होंने अभी हाल ही में उड़ीसा का सबसे पुराना एक मेला है जो कि हर साल उड़ीसा में ऑर्गेनाइज कराया जाता है, आदिवासी मेला। तो 2021 का आदिवासी मेला का अभी हाल ही में उद्घाटन किया गया है नवीन पटनायक जी के द्वारा। और इस मेला को ऑर्गेनाइज कराने के पीछे एम क्या है? इसका मेन एम है कि जो उड़ीसा का कल्चर है, जो वहाँ के फूड हैं, वहाँ का जो ट्रेडिशन है, जो वहाँ का ट्राइब्स है, तो उनका प्रमोट करना कि एक तरह से मतलब पूरे विश्व भर के लोगों को वहाँ पे आकर्षित करना, चाहे वो भारत हो और भारत के बाहर के लोग हों, उनको आकर्षित करना और जो भी वहाँ का कल्चर है, फूड है, ट्रेडिशन है, ट्राइब्स है, जो भी वहाँ की फेमस चीज़ें हैं, उन सब चीज़ों का प्रदर्शन करना। तो इसके लिए टोटल नब्बे स्टॉल लगाए गए हैं और ये जो स्टॉल लगाए हैं ये सेल्फ हेल्प ग्रुप के द्वारा लगाए गए हैं। और यहाँ पे ये जो ग्रुप्स हैं स्टॉल के थ्रू जो भी ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स हैं, जो भी वहाँ के फेमस फूड्स हैं, जो भी फॉरेस्ट प्रोड्यूसेस हैं, मतलब हर चीज़, कपड़े हो गए या ऑर्नामेंट्स हो गए, जो भी फेमस है उड़ीसा का, वो सारी चीज़ वहाँ पे बेची जाएंगी। वो बात करें उड़ीसा की तो कैपिटल है भुवनेश्वर, जहाँ पे ये ऑर्गेनाइज कराया गया है। चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक और गवर्नर हैं गणेशी लाल। नेक्स्ट अपडेट है PV Sanjay Kumar will be the new chief justice of Manipur high court. PV Sanjay Kumar ji Manipur उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश होंगे। तो ये हैं पीवी संजय कुमार जी और अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने अप्रूवमेंट दे दिया है इनके अपॉइंटमेंट को और ये अब मणिपुर हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस होंगे। नाम याद रखिएगा, जस्टिस पीवी संजय कुमार। और मणिपुर की बात करें तो यहाँ की कैपिटल है इम्फाल, चीफ मिनिस्टर है एन बीरेन सिंह और गवर्नर है नजमा हेपतुल्ला। नेक्स्ट अपडेट है Swaminathan Janaki Raman and Ashwini Kumar Tiwari appointed as MD of SBI. Swaminathan Janaki Raman और अश्विनी कुमार तिवारी एसबीआई के एमडी के रूप में नियुक्त हुए हैं। तो अभी हाल ही में appointment committee of the cabinet यानी कि एसीसी ने अपना अप्रूवमेंट दे दिया है कि जो स्वामीनाथन जानकी रमन हैं और अश्विनी कुमार तिवारी हैं, ये स्टेट bank ऑफ इंडिया के नए एमडी के रूप में नियुक्त होंगे और इनका कार्यकाल होगा आने वाले तीन सालों तक। तो जो स्वामीनाथन जानकी रमन है ये अभी प्रेजेंट में स्टेट bank ऑफ इंडिया के फाइनेंस के डेप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर हैं और जो अश्विनी कुमार तिवारी हैं ये अभी प्रेजेंट में एसबीआई कार्ड्स के, जो कि एक एसबीआई का ही सब्सिडरी है, वहाँ के एमडी और सीईओ के रूप में कार्य कर रहे हैं और अब ये दोनों ही एसबीआई के नए मैनेजिंग डायरेक्टर होंगे। बात करें एसबीआई की तो इसकी स्थापना हुई थी 1 जुलाई 1955 में और 1 जुलाई को ही भारत में एसबीआई डे मनाया जाता है। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में, चेयरमैन है दिनेश कुमार खारा और टैगलाइन है the nation banks on us. दूसरी है प्योर banking नथिंग एल्स, तीसरी है with you all the way, चौथी है a bank of the common man और पांचवी है the banker to every Indian. Next update है HSBC has inaugurated its international banking unit in Gujarat. HSBC ने गुजरात में अपने अंतर्राष्ट्रीय banking इकाई की शुरुआत की है। तो एचएसबीसी जिसका पुराना नाम था Hong Kong and Shanghai banking corporation और अभी ये एचएसबीसी है, तो इन्होंने अभी हाल ही में गुजरात की जो गिफ्ट सिटी है, गुजरात के गांधीनगर में गिफ्ट सिटी है, यहाँ पे एक अपना नया इंटरनेशनल banking यूनिट का इनॉग्रेशन किया है। और एचएसबीसी bank जो है इसको भारत में 160 साल से भी ज़्यादा हो गए हैं कार्य करते हुए। और जो एचएसबीसी इंडिया है इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ तिरपन में। हेडक्वार्टर है इसका मुंबई महाराष्ट्र में। सीईओ हैं सुरेंद्र रोशा। और बात करें गुजरात की तो यहाँ की कैपिटल है गांधीनगर, चीफ मिनिस्टर हैं विजय रूपानी और गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत। नेक्स्ट अपडेट है ISRO will launch Shri Shakti Sat named satellite developed by college students. ISRO महाविद्यालय के छात्रों द्वारा विकसित श्री शक्ति सैट नामक उपग्रह को लॉन्च करेगा। तो भारत की जो स्पेस एजेंसी है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी कि इसरो, वो प्लान कर रहा है कि बहुत ही जल्द श्री शक्ति सैट नाम का एक सैटेलाइट जो है इसे लॉन्च किया जाएगा इसरो के द्वारा। और ये जो सैटेलाइट है इसको 12 कॉलेज स्टूडेंट्स के द्वारा डेवलप किया गया है और ये जो सैटेलाइट है इसको आउटर स्पेस में भेजा जाएगा इसरो के P S L V C fifty one vehicle के द्वारा। कब भेजा जाएगा? 28 फरवरी 2021 को। और ये जो पी एस एल वी है इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। तो ये जो सैटेलाइट है ये Shri Shakti institute of engineering and technology के 12 स्टूडेंट्स के द्वारा डेवलप की गई है और इसको डेवलप करने में लागत आई है लगभग 2.5 करोड़ रुपए की। और इसका फंक्शन क्या होगा? इसका फंक्शन होगा स्पेस में आईओटी यानी कि इंटरनेट ऑफ थिंग्स परफॉर्म करना, उसके अलावा इंटर सैटेलाइट कम्युनिकेशन इस्टेब्लिश करना। तो जो इसरो है यहाँ के चेयरमैन है के सिवन, हेडक्वार्टर है इसका बेंगलुरु में और इसकी स्थापना की गई थी 1969 में। नेक्स्ट अपडेट है Reliance Jio ranked fifth in the Brand Finance Global 500 rankings of 2021। 2021 की ब्रांड फाइनेंस ग्लोबल 500 रैंकिंग में रिलायंस जियो पाँचवें स्थान पर रहा है। तो अभी हाल ही में 27 जनवरी को ब्रांड फाइनेंस ग्लोबल 500 रैंकिंग जारी की गई है और इस रैंकिंग में Reliance Jio fifth strongest brand in the world बन के उभरा है, यानी विश्व का पांचवा सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रांड बना है रिलायंस जियो।
और रिलायंस जियो का बी एस I यानी कि ब्रांड स्ट्रेंथ इंडेक्स जो था, स्कोर ये था 91.7। और बात करें सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रांड कौन बना था यहाँ पे, सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रांड बना है वी चैट। वी चैट का स्कोर था 95.4। उसके बाद दूसरे नंबर पे स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रांड रहा फरारी और तीसरे नंबर पे स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रांड रहा रशिया का एक bank एसबेर। इसके अलावा एक और कैटेगरी रखी गई थी most valuable brand in the world की, तो मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड बना है विश्व का एप्पल। और जो एप्पल है इसकी ब्रांड वैल्यू है 263.4 बिलियन यूएस डॉलर। उसके बाद जो अमेजन है ये सेकंड मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड बना और गूगल जो है ये थर्ड मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड बना है। और भारत की बात करें तो भारत में टाटा ने अपनी पोजीशन रिटेन की है, यानी पहले भी ये मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड था भारत का और अभी भी टाटा ही मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड है। और ग्लोबली बात करें तो मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड की कैटेगरी में ये सतहत्तरवें नंबर पे है और इसकी ब्रांड वैल्यू है 21.3 बिलियन यूएस डॉलर। और एक चीज़ और बता देता हूँ आपको कि जो अजय बंगा हैं जो कि मास्टर कार्ड के सीईओ हैं, इनको brand finance brand guardianship index 2021 में 100 सीईओ के बीच में बेस्ट सीईओ चुना गया है। नेक्स्ट अपडेट है Tamil translation of the French novel Le Marriage de Plaisir has won Romain Rolland book prize. फ्रांसीसी उपन्यास ले मैरिज दे प्लेसिर के तमिल अनुवाद ने रोमैन रोलैंड बुक प्राइज जीता है। तो ये है वो उपन्यास और ओरिजिनली ये फ्रेंच में लिखा गया है। फ्रेंच में इसका नाम है ले मैरिज दे प्लेसिर और इसका अनुवाद किया गया तमिल लैंग्वेज में। तमिल में इसका नाम है उल्लासा तिरुमनम। तो इसी बुक को अभी हाल ही में कोलकाता के एपीजे लिटरेरी फेस्टिवल 2021 में रोमेन रोलैंड बुक प्राइज़ दिया गया है। तो जो फ्रेंच नोवेल है इसे लिखा है ताहर बेन जेलोन ने और जो इसका ट्रांसलेशन हुआ है तमिल लैंग्वेज में ये किया गया है डॉक्टर वेंगदा सोपराया नायागर के द्वारा। और ये जो प्राइज़ है रोमैन रोलैंड बुक प्राइज़ ये शुरू किया गया था 2017 में और ये दिया किसे जाता है? ये दिया जाता है कोई भी अगर फ्रेंच टाइटल है यानी फ्रेंच बुक है या नोवेल है तो उसका जो सबसे बेस्ट ट्रांसलेशन होता है इंडियन लैंग्वेज में उसे ये प्राइज़ दिया जाता है। नेक्स्ट लाइन है India will host 2022 AFC women's Asia cup. Bharat AFC महिला एशियन कप 2022 की मेज़बानी करेगा। तो अभी हाल ही में जो एशियन फुटबॉल कन्फेडरेशन है यानी एएफसी, उन्होंने भारत को राइट दे दिया है कि भारत 2022 का जो वुमेन्स एशियन कप होने वाला है उसकी मेज़बानी करेगा। ये जो इवेंट है ये प्लान किया गया है कि 20 जनवरी 2022 से 6 फरवरी 2022 तक खेला जाएगा और पहली बार इस टूर्नामेंट में एशिया से 12 टीम पार्टिसिपेट करने वाली हैं। तो ये जो इवेंट है एक तरह से ये 2023 का जो फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप है उसके लिए एक क्वालिफाई के रूप में कार्य करेगा, यानी क्वालिफायर की तरह होगा। जो भी टीम यहाँ जीतेंगी वो क्वालिफाई करेंगी 2023 के फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप के लिए। और ये दूसरी बार हो रहा है जबकि Bharat AFC women's Asian cup की मेज़बानी कर रहा है। पहली बार 1979 में किया था और अब 2022 में करेगा। तो जो एएफसी है ये एशिया में फुटबॉल की गवर्निंग बॉडी है, फुटबॉल को रेगुलेट करती है एशिया में।
इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौवन में। इसका हेडक्वार्टर है कुआलालंपुर मलेशिया में। इसका मोटो है one Asia one goal. Membership की बात करें तो 47 कंट्रीज़ हैं और यहाँ के प्रेसिडेंट हैं सलमान बिन इब्राहिम अल खलीफा। तो ये थे आज के important current affairs. I hope आपको यूज़फुल लगे होंगे। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा like करें, वीडियो को share ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसके अलावा नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे इसलिए मेक श्योर बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। और रिवीजन के लिए अगर आपको पीडीएफ या MP3 file चाहिए तो उसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप वहाँ पे विजिट करके डाउनलोड कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आपका कोई सुझाव या सजेशन है या आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव दे सकते हैं।